नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ मेगराज यॉर्मा और स्वागत है आप लोग का हमारे चैनल मेगराज के रामबा तोटके में मित्रों, अगर आप लोग का पैसा कई फसा हुआ है या किसी को उधार में दिये हैं वो पैसा आपको नहीं वापस दे रहे कि लाख प्रयास करने के बाउजूत भी आपको रुका फैसा या कहीं फसा हुआ पैसा आपको वापस नहीं मिल रहे है या आपको ऐसे प्रतित हो रहा है कि पैसा डूब गया हो आज ऐसे पैसे को वापस लाने का मैं ऐसे अचुक महा उपाएं बताऊंगा जिस उपाय को करके आप अपना रुका हुआ पैसा किसी को दिया हूँ उदार को पैसा वापस पा सकते हैं जी हां मित्रों मैंने दोरा बताएवे टोटके अगर आप लोगों को अच्छे लगते होंगे तो मेरे इस टोटके को लाइक कर दीजिस और अगर आप मेरे सभी टोटकों से जूना चाहते हैं तो मेरे इस चैनल को सबस्वाइब कर लिजिए और बंगल में जो बेल आइकान का सफल नहीं होगा मित्रों यह बहुत ही प्रभावसाली और बहुत जल्दी अपना असर दिखाने वाला टोटके हैं उसलिए मित्रों सच्चे मन से कीजिएगा इस टोटके को क्या करना है मित्रों किसी वे सुक्रवार के दिन प्राता हकाल इस नान करके सभेद वस्त्र धारन करके काफूर की छोटी छोटी टी किया को जला लिजिए जब कपूर जलता रहे तो ऊपर में आप किसी भी बरतन से धक लिजिए ताकि उस कपूर के धुय से जो काला काला है वो उपर बरतन में जम जाए तुर्मा जैसे बन जाए फिर उस तुर्मा को अपने माथे में और अपने आख में लगा करके जहां पर भी आपका पैसा फसावाए वहां आप जाए और अपने पैसे को वापस देने का आगरह कीजिए देखेगा मित्रों ऐसा उपाय बहुत ही अज़ुक उपाय है इसके राद मित्रों क्या करना है सनीवार के दिन भगवान हनुमान जी के चरन में या उनके मंदिर के सामने आप सरसो का तेल जलाए सरसो के तेल से दीपक जलाए दक्षण दिसा की तरफ होना चाहिए और इसे हर सनीवार आप हनुमान जी के मुर्ति के सामने सरसो के तेल से दिया जलाए दिया का मुख दक्षण दिसा की तरफ होना चाहिए ऐसा करने के बाद मित्रों देखिएगा सची सची निष्ठा और मन में देड़ी विश्वास के साथ आप अगर इस महा उपाय को करते हैं तो आपका पैसा कहीं भी फसा हो रहे किसी को भी दिया बनाना है सुक्रवार को मित्रों आज के मेरे टोटका यहीं तक है तो मेरी इस महा उपाय को आप लोग जरूर कीजिए तब तक लिए मित्रों आप लोग जहां भी रहे हसते रहे मुश्कुराते रहे अपने आस पास सफाई रखिए और मुझे देजिए आग्या नमस्कार